तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से appni sikhsha में। मैं हूं आपके साथ ajit naik। दोस्तों, आज के इंटरव्यू में बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ जुड़ी हुई है, जो कि ngo के अंतर्गत यहाँ पे कोचिंग देते हैं बच्चे सबको। और हम यहाँ पे देखते हैं कि बेसिकली जो जो चीज़ें बच्चों को शुरुआती रूप में सीखनी चाहिए वो सब चीज़ें यहाँ पे सिखाई जाती है। तो इसको अधिक रूप में जानने के लिए चलिए मैम से बात करते हैं।
नमस्ते, मेरा नाम बीनू शर्मा है, मैं देवपाड़ा की हूँ और मैं डायना में dooars jagran की तरफ से एक्टिविटी सेंटर चलाती हूँ। यहाँ हम लोग को बच्चा को कर कर के ही सिखाते हैं, माने सीधा किताब से नहीं पढ़ाते हैं, उसको बात करते हैं। उसके बाद जो हम लोग बाद ये कन्वर्सेशन करने के लिए जैसा जो भी सामान होता है, जैसे जैसे डस्टर सिखाना है तो उसको भी दिखा के, जैसे हमारे पास बहुत से सामान भी भी है, हम लोग इससे सिखाते हैं बच्चों लोग को। पत्थर से भी हम लोग के पास जोड़ो क्यूब भी है, बहुत से हम लोग का सामान है जो हम लोग बच्चों को सिखाते हैं।
तो मैम, आपके जो ngo के द्वारा, इस dooars jagran के द्वारा यह जो कोचिंग चलाई जा रही है, तो इस यह आप यहाँ पे कितने समय से चला रहे हैं?
ये सो तो अभी पाँच साल हो गया है, पर मैं तो देवपाड़ा में थी, यहाँ पे आई हूँ। यहाँ से एक साल से थोड़ा ज़्यादा हो गया है मैं चला रही हूँ। बहुत से बच्चे आते हैं यहाँ पे, हम लोग नहीं आने से घर में जाते हैं, गार्जियन को बोलते हैं बच्चों को भेजो, माने पढ़ाई कितना ज़रूरी है, अभी सांस लेने से भी ज़्यादा हम लोग का पढ़ाई भी ज़रूरी हो रहा है, इसलिए बोलते हैं गाँव में जाके, इसलिए बच्चा सही तरह आता है। मेरे डायना सेंटर में सभी बच्चे आते हैं।
और यहाँ मतलब इस टी गार्डन के अलावा अन्य कौन-कौन से टी गार्डन में आप लोग पढ़ाते हैं, मतलब आ, इसके अंतर्गत, इस dooars jagran के अंतर्गत?
हम लोग का पाँच सौ सेंटर है, एक तो है देवपाड़ा में और सर्दी लगती है, एक तो कारबोला में है और एक तो पलासबाड़ी में है, एक तो कटहलगुड़ी में है।
आपसे कुछ पर्सनल सवाल भी करते हैं कि बच्चों को लेकर क्या अनुभव रहा इतने दिनों में उन्हें, और आगे बढ़ाने में आप कितना, कितना आप सहयोग देंगे?
बच्चों के लिए तो मेरे, मैं तो बहुत प्यार करती हूँ बच्चों को। मुझे लगता है कि मेरा जैसा बच्चा है वैसा ये लोग भी है। मैं इन लोग को अच्छा से पढ़ाना चाहती हूँ ताकि ये लोग भविष्य में जाके अच्छा बने, बड़ा आदमी बने। जैसे मैं अभी एक तो दूसरा जब शादी नहीं की थी तो कोचिंग करती थी साई समिति के अंदर में, वहाँ पे मैंने जो बच्चा लोग को पढ़ाया अभी इंजीनियर बना है, बहुत अच्छा लगता है देखने से। ये बच-
इसका हेड ऑफिस आप कहाँ पे है इसका?
हम लोग का ऑफिस है banarhat पे। इस लोग का ये जो है सेक्रेटरी वो है विक्टर बसु, वो भी हम लोग बहुत अच्छे हैं, वो भी कोशिश करते हैं कि हर बच्चे पढ़े, उसका यही सोच के चलते आज dooars jagran भी चल रहा है यहाँ पे।
तो बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने इतना अच्छा समय दिया हमें।